Hello everyone, welcome to Shweta Patwa's recipe. Friends, आज हम बनाएँगे काजू के रेस्ट वाली बर्फ़ी। इसमें सिर्फ 50 ग्राम काजू डली है, लेकिन इसमें आपको 80 परसेंट काजू कतली का टेस्ट आने वाला है। ये बर्फ़ी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और बनाने में ज़्यादा टाइम और मेहनत भी नहीं लगती है। तो चलिए इसे बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने ढाई सौ ग्राम फल्ली दाना, 50 ग्राम काजू और डेढ़ सौ ग्राम चीनी ली है। तो सबसे पहले मैं कढ़ाई में फल्ली दानों को रोस्ट कर लूँगी। इन्हें हमें लो फ्लेम पर रोस्ट करना है और लगातार चलाते रहना है, ये जलना नहीं चाहिए। ये चार से पाँच मिनट में अच्छी तरह से रोस्ट हो जाते हैं। इसे हम हाथों से ऐसे दबाकर देखेंगे, यदि छिलका आसानी से निकलता है इसका मतलब ये रोस्ट हो चुके हैं। अब इन्हें ठंडा करके इनका छिलका निकाल लेंगे और इसके बाद इन्हें एक ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे और काजू भी हम इसमें डाल देंगे और इसके बाद हम इसका पाउडर बना लेंगे। ये पाउडर बनाने के बाद मैंने इसे छलनी से छान लिया है और जो मोटे पार्ट निकले थे उसको भी मैंने दोबारा से ग्राइंड करके चिकना कर लिया। हमें मिक्सर चलाते समय एक बात का ध्यान रखना है कि मिक्सर को रुक रुक कर चलाना है, लगातार नहीं चलाना है। लगातार चलने से इसका पाउडर नहीं बल्कि पेस्ट बन जाएगा, जिससे इसे छनाने में हमें दिक्कत होगी। अब मैंने एक कढ़ाई गरम कर ली है और इस कढ़ाई में मैं चीनी डाल रही हूँ। जितनी चीनी है उससे आधा हमें इसमें पानी डालना है और हम इसकी चाशनी तैयार कर लेंगे। हमें इसकी एक तार की चाशनी बनानी है। लगभग पाँच से छः मिनट में इसकी एक तार की चाशनी बन जाती है। दो उंगलियों के बीच में रखकर हम ऐसा देखेंगे, यदि एक तार बनता है इसका मतलब हमारी चाशनी तैयार है। अब हम इसमें फलीदाना और काजू का ये पाउडर डाल देंगे और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे और इसे लगातार तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम पर चलाते रहेंगे। जब ये थोड़ा गाढ़ा हो जाए और कढ़ाई छोड़ने लगे, इसका मतलब है कि ये पेस्ट हमारा तैयार हो चुका है। अब ये थोड़ा टाइट हो गया है और कढ़ाई भी छोड़ने लगा है। तो इसके बाद हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। इस प्लेट में मैंने घी लगा के रख दिया था, जिससे कि बर्फ़ी निकालते समय आसानी से निकल जाए। अब हम ये वाला पेस्ट इसमें डाल रहे हैं।
और इसे अच्छी तरह से फैला देंगे। ये अभी गरम है तो हमें जब हाथ से इसे करेंगे तो सावधानी से करना है, क्योंकि हाथ जलने का डर रहता है। अब मैं इसे हाथ से चिकना कर रही हूँ और हाथ में मैंने थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है, जिससे ये अच्छी तरह से चिकना हो जाए। और इसे टिप करते हुए चिकना कर लूँगी और ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये ठंडा हो गया है तो हम इसमें silver leaves लगा देंगे। अब silver leaves लगाने के बाद इसे मैं कट कर लूँगी। ये बहुत सॉफ्ट बनती है तो इजीली कट हो जाती है। इसे आप जिस शेप में कट करना है उस शेप में कट करिए। मैं इसे डायमंड शेप में कट कर रही हूँ, जैसा कि काजू कतली का शेप होता है। अब मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ, ये इजीली निकल जाती है। देखिए, देखने में कितनी सुंदर लग रही है, बिल्कुल काजू कतली की तरह, और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो I hope कि आपको आज की मेरी यह रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you.